पचीश दिसंबर को सैफ और करीना के बेटे तैमूर अली खान पड़ोदी ने इस दुनिया में एक कदम रखा और आते ही सब की आखों का तारा बन गया जन्म लेने के बाद कई दिनों तक तैमूर सोशल मीडिया पर चाया रहा और अब जल्द ही तैमूर एक और सरप्राइस देने के लिए तयार है खबर है कि तैमूर सैफ अली खान के शेफ बनने के सफर में भी उनके साथ रहेंगे दरसल तैमूर के जन्म की वजह से सैफ अली खान ने स्चूटिंग से ब्रेक लिया हुआ है सैफ इस वक्त जिस फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं वो है शेफ फिल्म की शूटिंग लखभग पूरी हो चुकी है लेकिन क्लायमेक्स का शूट होना बागी है ब्रेक के बाद जन्वरी में सैफ को फिल्म की शूटिंग पूरी करने के लिए यूरोब जाना है लेकिन खबरों की माने तो सैफ फिलहाल करीना और तैमूर को छोड़ कर कहीं नहीं जाना चाहते हैं इसलिए सैफ ने फैसला किया है कि वो करीना और तैमूर को अपने साथ ही यूरोब लेकर जाएंगे और फिल्म की शूटिंग पूरी करेंगे अब उमीद की जा रही है कि जब शूटिंग के दोरान तैमूर सैफ के साथ होगा तो हो सकता है फिल्म में एक जलक तैमूर की भी दिख जाए हाला कि अभी तक इसके उपर कुछ नहीं कहा गया है आपको बता दे कि फिल्म शेफ होलिवुड की फिल्म शेफ का रीमेक है फिल्म में सैफ अली खान शेफ के किरदार में निज़राएंगे NMF News की रिपोर्ट